पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
कभी कभी 2024 के चुनाव की जब बातें शुरू होती हैं और हम भी जब आपस में चर्चा करते हैं पत्रकारों के बीच में, तो ऐसा लगने लगता है कि क्या नरेंद्र मोदी की हैट्रिक हो जाएगी। और इस चर्चा पर जब हम अंतिम पायदान पर पहुंचते हैं तो ये लगता है कि विपक्ष अपने आप को इतना सशक्त क्यों नहीं कर रहा है जो नरेंद्र मोदी को पूरी तरह से टक्कर दे। आपको याद होगा कि नीतीश कुमार को लेकर के एक रणनीति बनाई गई थी और कई राज्यों में नीतीश कुमार की रैलियां होनी थी। हालांकि इससे पहले पांच राज्यों के चुनाव के समय भी एक रैली की घोषणा हुई थी जिसे निरस्त कर दिया गया। आपको याद होगा कि भोपाल में एक बड़ी रैली आईएनडीआईए गठबंधन की करनी थी और इसको लेकर के इंडिया गठबंधन को एकजुट दिखाने की कोशिश शुरू हुई थी, लेकिन ये पूरी तरह से फ्लॉप साबित हुई। अंत में रैली भी कैंसिल कर दी गई और कांग्रेस बुरी तरह से हार भी गई। स्ट्रेटजी भले ही चाहे जिसकी भी बनाई गई हो, लेकिन मोदी की स्ट्रेटजी कहीं ना कहीं हिट नज़र आई। हम बार बार आपको कह रहे हैं कि जब लोकसभा चुनाव होते हैं तो उसके एक साल पहले या विधानसभा चुनाव किसी भी राज्य में हो उससे एक वर्ष पहले नरेंद्र मोदी उस राज्य और देश के चुनाव को अपने हाथ में ले लेते हैं। सारा कमान वो अपने से हैंडल करते हैं और स्टीयरिंग उनके हाथ में होती है। हर रणनीति को कैसे एक्सक्यूट करना है, कैसे लोगों के साथ बात करनी है और कैसे अपने विपक्षी पर हावी होना है, ये सारी स्ट्रेटजी खुद बनाते हैं। आपको याद होगा कि नीतीश कुमार के लिए 24 तारीख को एक कार्यक्रम प्रस्तावित थी। बनारस के रोहिनिया में उन्हें एक रैली करनी थी जो कैंसिल कर दी गई है। क्यों कैंसिल की गई है, इसके तह में यदि आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि नीतीश कुमार ये बात अच्छी तरह से समझ गए थे कि नरेंद्र मोदी से टकराने की स्थिति अभी नहीं आई है। अभी नीतीश कुमार के पास वो वैधानिक पद भी नहीं है जिसको लेकर के नीतीश कुमार पूरी तरह से अपनी तैयारी कर सकें। नीतीश कुमार को इस बात का पता था कि आईएनडीआईए गठबंधन ने उन्हें अब तक ये मौका नहीं दिया है कि वो नरेंद्र मोदी से सीधी टक्कर करें, उससे अच्छा है कि नरेंद्र मोदी से बचा जाए। लेकिन इस बीच में नरेंद्र मोदी ने एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है जिसने कहीं ना कहीं सबको चित कर दिया है। आपको बता दें कि इस पूरी कहानी का अगर हम खुलासा करें तो आपको साफ नज़र आने लगेगा और मेरे बिना बताए आप इस बात को समझ जाएंगे कि आखिर हो क्या रहा है। तो हो ये रहा है कि नरेंद्र मोदी पूरी तरह से स्ट्रेटजी पर अपना काम शुरू कर चुके हैं। वाराणसी में नीतीश कुमार के जाने की खबर ने कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी को अलर्ट कर दिया और नरेंद्र मोदी नीतीश कुमार से पहले अपना कार्यक्रम वाराणसी में बना दिए। कहानी में एक नया ट्विस्ट आया है कि मोदी ने एक मास्टर स्ट्रोक ऐसा खेला है वाराणसी से, अपने संसदीय क्षेत्र से, जिसमें कांग्रेस को चित कर दिया है और नीतीश लालू भी अब चाहे लाख कोशिश करें नहीं बचा पाएंगे कांग्रेस को। आपको बता दें कि नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर पहुंचे हुए थे वाराणसी। उन्होंने अपनी बातों को रखते हुए कहा, हमने कल भी आपको खबरों में बताया था कि हम जब लगातार नीतीश कुमार की रैली को लेकर के, नीतीश कुमार की रैली कैंसिल होने को लेकर के जो दोनों तरफ से एक दूसरे पर वार प्रतिवार हो रहा था, एक दूसरे पर कहा जा रहा था कि नहीं होने दिया गया, जगह नहीं मिला, तो उधर से कहा जा रहा था कि हमें आवेदन ही नहीं मिला है। उस बात को तस्दीक करने के लिए हमने वहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों से बात की थी, तो सभी ने यही कहा था कि आज भर वो हमें छोड़ दिया जाए, प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम है, उसके बाद हम आपसे इस विषय पर बात करते हैं। लेकिन इतना स्पष्ट कर दिया गया था कि उन्हें किसी भी तरह का कोई भी पत्र नहीं मिला है। अब जबकि नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरा पर वाराणसी पहुंचे हुए थे, तो उन्होंने जो काम किया है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस को चारों खाने चित कर देता है। हमने आपको पहले बताया था कि पूर्वी कहा जाए तो हिंदी पट्टी के क्षेत्रों में कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी का अपना एक वर्चस्व अभी भी कायम है, बादशाहत कायम है। अब दक्षिण के क्षेत्रों में नरेंद्र मोदी का ध्यान चला गया था। कर्नाटक हारने के बाद नरेंद्र मोदी लगातार ये प्रयास कर रहे थे कि कैसे दक्षिणी क्षेत्रों में लोगों पर अपना प्रभाव जमाया जाए। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के कहीं ना कहीं जब नरेंद्र मोदी पहुंचते हैं वाराणसी तो उनके सामने सब कुछ साफ नजर आता है। नरेंद्र मोदी ने वहां पहुंच करके लोगों से पूछा कि जब खुद लोग मेरे साथ बात करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने जो अपेक्षा की थी जल जन कल्याणकारी योजनाओं का, उस पर कहीं ना कहीं खरा उतरता हुआ नजर आ रहा है ये पूरा का पूरा जो हमारा काम है। उन्होंने कहा कि जब गरीब को पक्का घर, गैस सिलेंडर मिलता है तो वे स्वयं को सशक्त और आश्वस्त महसूस करते हैं। उन्होंने कहा कि इसे हमें संतोष मिलता है और हमारा आत्मविश्वास और कुछ करने का बढ़ता है। उन्होंने संकल्प यात्रा देश के लिए दो तक का एक विकसित राष्ट्र बनाने का बीजारोपण वहीं से किया है। अगले 25 वर्षों में वटवृक्ष बनेगा भारत, और इस बात को लेकर के प्रधानमंत्री ने अपने दो दिवसीय वाराणसी दौरा के दौरान कटिंग मेमोरियल मैदान में आयोजित विकसित भारत संकल्प यात्रा को संबोधित किया और वहीं उन्होंने लोगों से प्रतिज्ञा भी करवाई। वाराणसी में रविवार को विकसित भारत संकल्प यात्रा के अवसर पर प्रतिज्ञा ले, लेते हुए प्रधानमंत्री ने सभी को ये बात आश्वस्त करने के लिए कहा कि अब ये देश पूरी तरह से एकजुट होगा और विश्व इस पर गर्व करेगा। आपको बता दें कि उन्होंने एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया। उन्होंने काशी तमिल संगम से दूसरे संस्करण का नमो घाट पर शुभारंभ भी किया। आपको बता दें कि इन सारी योजनाओं को देखते हुए सीधे नजर आ रहा है कि हिंदी पट्टी से लेकर के अब दक्षिणी क्षेत्रों तक नरेंद्र मोदी का ध्यान चला गया है और यहाँ जो सबसे मजबूत गढ़ कांग्रेस का कहा जाता था, वहाँ नरेंद्र मोदी अब अपना प्रभुत्व और प्रभाव जमाने के लिए तैयारी शुरू कर चुके हैं। ऐसी स्थिति में कांग्रेस को आपने देखा भी होगा कि पिछले दो तीन दिनों से लगातार कांग्रेस ये बात कह रही है कि नरेंद्र मोदी के सामने नीतीश कुमार सबसे बेहतर विकल्प हैं। बदली हुई परिस्थिति में देखना दिलचस्प होगा कि 19 तारीख को जब बैठता है आईएनडीआईए गठबंधन तो क्या फैसला निकल करके सामने आता है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।